नमस्कार, Pushp Lata kitchen में आप सभी का स्वागत है। आज मैं बनाने जा रही हूँ मछली, वो भी फ्राई करके। तो मछली फ्राई करने के लिए मैंने तीन सिल्वर मछली ले रखी है। ये मछली जो है जिंदी है, आप देख सकते हैं। मैं थोड़े पानी में डाल रखी, इसलिए पलट रखी है, पर ये पानी पी रही हैं। अब इनको मैं धुल करके साफ़ कर लूँगी। तो साफ़ करने से पहले मैं इसका जो चोटा ऊपर का है, एक छिलनी की मदद से मैं इसको साफ़ कर लेती हूँ। और इसी तरीके से मैं तीनों मछलियों को, चोटे को साफ़ करके तैयार करूँगी। तो देख सकते हैं दोनों साइड से साफ़ करने के बाद इसके जो ऊपर की साइड है, यानी पीठ की साइड है, उसको भी मैं अच्छी तरह से साफ़ करके तीनों मछलियों को तैयार कर ली हूँ। आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छी तरीके से साफ़ होकर के तैयार हो चुका है। अब इसको मैं एक चक्कर पानी में धुल लेती हूँ, जिससे इसका लबलबापन है निकल जाएगा। नहीं तो हम जब कट करते हैं तो हाथ में लग सकता है, क्योंकि हमारे पास जैसे मछलियाँ बेचने वाले के पास चाकू होता वैसा नहीं है, जिससे कि आसानी से कट हो जाएगा। तो इसको मैं एक चक्कर धुल लेती हूँ, धुलने के बाद इसको मैं कट करूँगी। तो इसको मैं रगड़ते हुए धुल लेती हूँ। तो इनको मैं धुल ली हूँ। अब इनको पानी से निचोड़ते हुए निकाल करके इस तरीके से पंखड़ियों को मैं कट कर लेती हूँ, क्योंकि हमारे यूपी साइड इसी तरीके से कट किया जाता है। इसको कोई पहसुल बोलते हैं, कोई बैठी बोलता है, तो इसी से हम लोग कट करते हैं। आप चाहें तो चाकू से भी कट कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं मैंने बहुत ही अच्छी तरीके से कट कर ली। अब इसकी पूंछ को भी मैं कट कर देती हूँ और अब इसके पेट को मैं चाकू से फाड़ लूँगी, इसके इसका अंदर का कचरा साफ़ हो जाएगा। तो पहले मैं इसके मुंडे साइड का जो कंचट है उसमें का जो कचरा निकाल लेती हूँ, जो ऐसे होता है लाल लाल सा। तो दोनों साइड से मैं निकाल के तैयार कर लेती हूँ और आपको दिखा देती हूँ। देख सकते हैं आप, साफ़ हो चुका है। और अब इसके पेट में इस तरीके से चाकू से मैं फाड़ लूँगी, जिससे कचरा आसानी से निकल सके। तो मैंने पेट को फाड़ दी हूँ, तो आप देख सकते हैं इसके पेट में कितना कचरा भरा हुआ है। तो सभी कचरे को मैं निकाल लेती हूँ। किसी किसी मछलियों में अंडा भी होता है और चर्बी भी होती है, पर इसके पेट में जो है थोड़ी मोड़ी चर्बी है, बाकी कचरा है, आप देख सकते हैं। तो सभी को कचरे को मैं निकाल ली हूँ। इसका पेट बहुत ही अच्छी से साफ़ हो चुका है। पानी डाल करके इसको मैं अच्छी तरह से धुल लूँगी। तो पेट को रगड़ते हुए इसके जो मुंडे का कंचट है उसको भी मैं साफ़ कर लेती हूँ। बहुत ही अच्छी तरीके से इसको रगड़ते हुए मछली को मैं साफ़ कर लूँगी।
तो मैंने तीनों मछलियों को साफ़ कर ली हूँ और अब इसको मैं चाकू के मदद से हल्का हल्का कट कर लूँगी ऊपर से, जिससे मसाले जो हैं इसके अंदर तक जा सकें। तो मैं कट करके तैयार कर ली हूँ, आप देख सकते हैं। और इसी तरीके से तीनों मछलियों को भी कट कर ली हूँ, आप देख सकते हैं। और अब इसमें मैं मसाले कुछ डाल करके इसको मैं अच्छी तरह से इसके चारों तरफ़ लगा दूँगी। तो एक चम्मच चावल का आटा ली हूँ, हल्दी ले रखी हूँ छोटा चम्मच, काली मिर्च पाउडर ले रखी छोटा चम्मच, जीरा पाउडर ले रखी हूँ, काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, गरम मसाला, धनिया पाउडर। और इन सबों को मैं अच्छी तरह से मिला लूँगी। तो मिलाने से पहले स्वाद अनुसार इसमें मैं नमक डाल देती हूँ और इसमें मैं हरी मिर्च, लहसुन, अदरक के पेस्ट को डाल दूँगी, जिससे चटपटापन इसमें फ्लेवर आए। तो अब अच्छी तरीके से इसको मैं लगा देती हूँ मसालों को। आप देख सकते हैं, बहुत ही अच्छी तरीके से लगा लेती हूँ, क्योंकि मैं मसालों में इसको डीप नहीं करूँगी, यानी ग्रेवी में। आप चाहें तो इसको ग्रेवी में भी डीप करके बना सकते हैं इस तरीके से, पर मैं फ्राई करूँगी। इसके पेट में भी मैं मसाले लगा दूँगी, जिससे मसालों का फ्लेवर अच्छी तरीके से अंदर में भी आ जाए। इसके कंचट के अंदर यानी मुंडे के अंदर भी लगा लेती हूँ। तो आप देख सकते हैं मसाले जो मैं बहुत ही अच्छी तरीके से लगा के तैयार कर ली हूँ। और अब इसे मैं फ्राई करूँगी। आप चाहें तो इसको पाँच मिनट के लिए रेस्ट पे भी रख सकते हैं। मैंने पाँच मिनट के लिए रेस्ट पे भी लग रख दी थी। और तेल मैंने कढ़ाई में डाल करके गरम कर ली हूँ। तेल गरम हो चुका है। और अब मछलियों को मैं फ्राई करूँगी। इस जगह पे आप चाहें तो तेल ज़्यादा डाल करके इसको डीप फ्राई कर सकते हैं, पर मैं सेलो फ्राई करूँगी। तो इसको अच्छी तरीके से मैं घुमाते हुए फ्राई कर लूँगी और ऊपर से इसको मैं तेल डाल दूँगी। इस तरीके से तेल डालने से इस जो हमने कट लगा रखे इसके अंदर तक तेल चला जाएगा और मछली जो है खूब क्रिस्पी सी फ्राई हो जाएगी। तब इसको मैं पलट लेती हूँ। एक साइड मछली जो हो चुकी है और फ्राई, और एक साइड से मैंने फ्राई कर लिया, अब दूसरी साइड भी अच्छी तरह से फ्राई कर लेती हूँ। तो आप देख सकते हैं दोनों साइड मछली जो है बहुत ही अच्छी से फ्राई हो चुकी है। अब इसके मुंडे को घुमाते हुए इसको भी अलट पलट के मैं फ्राई कर लेती हूँ।
तो मैंने कुछ देर तक फ्राई कर ली हूँ। अब इसको मैं तेल निचोड़ते हुए मछली को निकाल लेती हूँ और इसी तरीके से मैं तीनों मछलियों को फ्राई कर लूँगी। तो दूसरे चम्मच का मैं सपोर्ट लेके निकाल रही हूँ, क्योंकि मछली जो है बड़ी है इसलिए टूट भी सकती है। तो मैं दूसरी मछली को भी फ्राई कर लूँगी। तो इसी तरीके से मैं तीनों मछलियों को फ्राई करके तैयार कर लूँगी। फिर मैं आपको दिखाती हूँ। तो आप देख सकते हैं मछलियों को मैं फ्राई कर ली हूँ और इनको मैं सर्व भी कर ली हूँ। और ये ऊपर से भी बहुत ही क्रिस्पी है और अंदर से भी बहुत ही क्रिस्पी बनी है। मैं आपको तोड़ के दिखा देती हूँ। आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छी से फ्राई हो चुकी हैं और ये खाने के लिए तैयार है। आप चाहे तो चटनी के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं। और अगर आपको ये मछली फ्राई पसंद आती है तो प्लीज़ इसको लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर कीजिए। अगर कोई कमी आए तो कमेंट करके बताइए। फिर मिलते हैं एक नई एक पुरानी रेसिपी के साथ। नमस्कार।